असलाम अलेकुम विवर्स शगुफतास किरियेशन में एक और न्यू वीडियो के साथ हाजर हूँ आज की वीडियो में हम ये पैटरन बनाएंगे बहुती प्यारा लेस पैटरन है आए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले सिलिप स्टेच बनाएंगे फैब्रेक में अटेच करेंगे इस तरह से फैब्रेक में अटेच करेंगे टू चैन वन सिंगिल क्रोशे टू चैन वन सिंगिल क्रोशे इसी तरह से बनाएंगे यह इस पैटरन की फर्स्ट रो है टू स्टिच चैन एंड वन सिंगिल क्रोशे पूरी रो इसी तरह से बनेगी अब हम सेकेंड रो स्टार्ट करेंगे टू स्टिच चैन इस एक गेप में टू डबल क्रोशे यह देखिए डबल क्रोशे स्टिच टू डबल क्रोशे स्टिच ट्रीव पूर 4, 5, 6, 7 double crochet stitch बनाएंगे, इस तरह से, वन चैन, 2 double crochet stitch, यह इस पैटरन की second row है, टू चैन, 2 double crochet stitch, वन चैन, अब यहाँ पे एक space देंगे, और नेक्स्ट में, 7 double crochet stitch बनाएंगे, जैसे पहले बनाएंगे, यह देखिए, इस तरह से, 7 double crochet stitch, थ्री रोज का पैटरन है यह, यह हम second row बना रहे हैं, एक space देंगे, और 2 double crochet stitch बनाएंगे, 2 chain, 2 double crochet stitch, पूरी रोज इसी तरह से complete होगी, यह देखिए, इस तरह से, अब हम third row बनाएंगे, बनाएंगे, 1, 2, 2 stitch chain, Two double crochet stitch, वन चैन अब ये जो फर्स्ट स्टिच है इसमें डबल क्रोशे स्टिच बनाएंगे थ्री स्टिच चैन यहां पे हम बीड बनाएंगे अब नेक्स्ट स्टिच के ऊपर डबल क्रोशे स्टिच बनाएंगे थ्री स्टिच चैन इसी तरह से हम बीड बनाएंगे यह इस पेटरन की थार्ड रो है सेकिंड रो में जो हमने सवन डबल क्रोशे स्टिच बनाएंगे इनके ऊपर सवन डबल क्रोशे स्टिच और बीड बनाएंगे इस तरह से यहां पे वन चैन बनाएंगे पहले टू डबल क्रोशे स्टिच अगें वन चैन अब सेम इसी तरह से पेटरन बनेगा डबल क्रोशे स्टिच त्री स्टिच चैन यहां पे बीड बनाएंगे विवर्ज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को यह देखिए इस तरह से ही पेटरन बनेगा यहां आपड़ आपको यहां आप आपके वेडियो तक अला आपेश्याएख